Good morning all the students of class 6. Today I will discuss last topic of unit number 5 that is air pollution. So open air book and turn to page number 47. Student, air में मौझोद तमाम खेर सरूरी और हामफुल सबस्टेंस एर पॉलुशन का सबब है. Air Pollution की सबसे बड़ी वज़ा बर्निंग अफ फ्यूल है, जिसमें कोल एंड ओल शामिल है. ये फ्यूल मुक्तलिफ हाउस, फेक्टरीज, पावर स्टेशन और वेहिकल में इस्तमाल होते हैं, जिसकी वज़ा से हावा में स्मोक के साथ साथ पॉजनस कैसिस का एक मिक्सटर भी शामिल हो जाता है, जो एर में काफी देर तक रहते हैं. अब हम एर पॉलुशन की वज़ा से होने वाली प्राब्लम को डिसकस करेंगे. एर पॉलुशन सांस देने में प्राब्लम और लंग डिजीजिस का सबब बनती है. हवा में मौझूद पॉजनस कैसिस का मिक्सटर क्लॉड में शामिल होकर ऐसी ट्रेन की सुरत में जमीन पर तबाही का सबब बनती है. ये एसेड ड्रेन, बेल्डिंग, ट्रीज और क्रॉप्स को नुकसान पहुंचाती है और दरियाओं के पानी में शामिल होकर फिशीज और दूसरे एक्वेटिक एनिमल को भी नुकसान पहुंचाने का सबब बनती है. Student, I hope के युनित नुमबर फाइफ आपकी नौलिज को इंक्रीज करेगा. अब आजए हम टास्क पे. हम टास्क, Q1. How the atmosphere protect the earth from becoming too hot? Answer is given on next slide. Then make a title page for objective work of unit नुमबर फाइफ and do Q2, 3, 4. 5 and 6 from page no. 49 and 50. Answer of these questions are also given on next slide. Also attempt question, write the names of the layers of the atmosphere. Next question, draw figure of acetrine from page no. 47 and describe how acetrine occur. Student, last question के निये आप figure को बुक की तरह कलरफुल बनाएंगे और figure में दिये गए description को as it is लिख लेंगे. Thank you.